नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
बाहर जाने के लिए ई पास लेना 16 मई से होगा अनिवार्य। कोरोना संक्रमण की चैन को तोड़ने के लिए राज्य सरकार ने 16 मई से सख्ती बढ़ाई है। इस पाबंदियों के तहत निजी वाहन परिचालन के लिए ई पास अनिवार्य किया गया है। ई पास के लिए सरकार द्वारा e pass Jharkhand dot N I C dot in website पर जाकर लॉग इन करके लोग सरकार द्वारा अनुमत कामों के लिए ई पास ले सकते हैं। बता दें, यह ई पास केवल सात कामों के लिए जारी किया गया है। इसमें एग्रीकल्चर, हेल्थ केयर, फूड व ग्रोसरी, कंस्ट्रक्शन, मैन्युफैक्चरिंग व शादी व श्राद्ध कार्यक्रम के लिए ही जारी किया जाएगा। झारखंड में आज से 18 प्लस वालों का होगा टीकाकरण। मुख्यमंत्री Hemant Soren के नेतृत्व में राज्य सरकार ने 14 मई से 18 से 44 आयु वर्ग के लोगों को कोरोना का टीका लगाने की तैयारी पूरी कर ली है। इधर सरकार के प्रयासों से कोरोना संक्रमण में कमी नजर आ रही है। हालांकि अभी भी खतरा टला नहीं है और लोगों को एहतियात बरतने की सलाह हर स्तर पर लगातार दी जा रही है। बता दें, 10 मई तक केंद्र सरकार के कोटे से चार लाख चौदह हज़ार तीन सौ चालीस डोज कोवैक्सीन और दो लाख चौंतीस हज़ार चार सौ डोज कोविशील्ड के वितरण के लिए स्टॉक में है। ईद को लेकर सुरक्षा के कड़े इंतजाम। रांची में ईद को लेकर पुलिस प्रशासन ने सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए हैं। शहर और आसपास के इलाकों में धार्मिक स्थलों के बाहर पुलिस बल के जवानों की अतिरिक्त तैनाती की गई है। कचहरी चौक स्थित कंपोजिट कंट्रोल रूम के अलावा चार अस्थायी कंट्रोल रूम बनाए गए हैं। इसमें कांके थाना, रातू थाना, बेड़ो थाना और डोरंडा थाना शामिल हैं। वैक्सीन लेने के बाद 30 मिनट विश्राम करें। 18 से 44 वर्ष के नागरिकों के टीकाकरण के लिए सुरक्षा के पूरा इंतजाम किए गए हैं। बता दें, टीका लेने के बाद किसी तरह की समस्या होने पर त्वरित उपचार के लिए भी इंतजाम उसी तरह किए गए हैं जिस तरह health care workers, front line workers या 45 वर्ष से अधिक आयु के नागरिकों के लिए किए गए थे। बता दें, टीका लगने के बाद आपको 30 मिनट तक पर्यवेक्षण कक्ष में रहना होगा। इसके बाद लाभुक अपना घर जा सकता है। किसानों को मानसून के पहले आधी कीमत पर मिलेगा बीज। झारखंड सरकार ने मानसून की शुरुआत के पहले राज्य के सभी जिलों में 50 प्रतिशत अनुदानित दर पर किसानों को धान का बीज उपलब्ध करा देने का भरोसा दिलाया है। बता दें, गुरुवार को कृषि मंत्री बादल ने एक वीडियो संदेश जारी कर कहा कि रोहिणी नक्षत्र को धान की बुआई के लिए सबसे उपयुक्त और अच्छा समय माना जाता है। राज्य सरकार ने 25 मई के पहले संथाल परगना प्रमंडल के छह जिलों दुमका, जामताड़ा, साहेबगंज, गोड्डा, पाकुड़ और देवघर तथा कोल्हान प्रमंडल के तीन जिलों पूर्वी सिंहभूम, पश्चिमी सिंहभूम और सरायकेला खरसावां यानी नौ जिलों में किसानों को धान बीज उपलब्ध कराने की योजना बनाई है।
झारखंड के 35 लाख किसानों का होगा यूनिक आईडी नंबर। झारखंड के सभी किसानों का यूनिक आईडी नंबर बनाया जाएगा। बता दें, राज्य में करीब 35 लाख किसान हैं, जिन किसानों का यूनिक आईडी नंबर बनाया जाएगा उनको बिरसा किसान के नाम से जाना जाएगा। बता दें, कृषि मंत्री चाहते हैं कि सभी किसानों का अपना एक यूनिक आईडी हो। इस पर काम जल्द ही शुरू किया जाएगा। यह राज्य सरकार की अपनी योजना है। बता दें, खरीफ के मौसम में किसानों की खेती बाड़ी का समय होता है। इस कारण रबी से पूर्व कम से कम दो लाख से अधिक किसानों को यूनिक आईडी देने की योजना पर कृषि विभाग काम कर रहा है। ऑनलाइन पढ़ाई में बेहतर करने वाले शिक्षक होंगे सम्मानित। ऑनलाइन पढ़ाई में बेहतर करने वाले शिक्षक एवं प्रखंड व जिला स्तर के पदाधिकारी को स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग सम्मानित करेगा। बच्चों की पढ़ाई को लेकर डिजिटल शैक्षणिक सामग्री तैयार करने वाले शिक्षकों की विषयवार व कक्षावार ऑनलाइन प्रतियोगिता कराई जाएगी एवं विजेता शिक्षक को सम्मानित किया जाएगा। बता दें, इस प्रकार बेहतर करने वाले प्रखंड व जिला को भी विभाग सम्मानित करने की तैयारी कर रहा है। झारखंड में कोविड के कारण अनाथ हुए बच्चों का सरकार रखेगी ध्यान। मुख्यमंत्री Hemant soren के निर्देश के बाद पूरे राज्य में कोरोना संक्रमण की वजह से अपने माता पिता को खोने वाले बच्चों की उचित देखभाल सुनिश्चित करने की प्रक्रिया शुरू हो गई है। सरकार का प्रयास होगा कि जिन बच्चों ने संक्रमण के कारण अपने माता पिता को खो दिया है, वे शोषण या बाल तस्करी में न फंसे। मुख्यमंत्री के निर्देश के बाद रांची जिला प्रशासन ने भी अन्य जिलों की तरह चाइल्ड केयर हेल्पलाइन नंबर जारी किया है। बता दें, प्रशासन ने लोगों से अपील भी की है कि वे ऐसे बच्चों का विवरण सार्वजनिक डोमेन में जारी न करें और सीधे हेल्पलाइन नंबर को रिपोर्ट करें। बता दें, टोल फ्री नंबर एक जीरो नौ आठ, हेल्पलाइन नंबर एक सौ इक्यासी, व्हाट्सएप नंबर सतासी नवासी तिरासी चौंतीस चौंतीस। घर से बाहर हैं तो दो दिन में आ जाए झारखंड, सोलह से बंद होगी बसें। अगर आप घर से बाहर हैं, दूसरे शहर, दूसरे जिले या दूसरे राज्य में हैं तो दो दिनों के भीतर झारखंड में अपने सुरक्षित स्थान पर पहुंच जाएं। आपको 15 मई की शाम तक ही बसों की सुविधाएं मिलेंगी। बता दें, इसके बाद आप जहां हैं वहीं फंस जाएंगे। मुख्यमंत्री Hemant soren ने इन्हीं वजहों से लोगों को आवश्यक कार्य निपटाने के लिए 13 मई से 15 मई तक का समय दिया है। हालांकि इस दरमियान पहले से चला आ रहा प्रतिबंध जारी रहेगा। बता दें, कोरोना वायरस के संक्रमण को देखते हुए राज्य सरकार ने आगामी 16 मई की सुबह छह बजे से सभी तरह के यात्री परिवहन को 27 मई तक के लिए प्रतिबंध कर दिया है। झारखंड में उनचास सौ इक्यानवे नए केस मिले हैं। झारखंड में 108 मरीज की मौत हुई है। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या अड़तालीस हज़ार चार सौ अड़सठ है। वहीं भारत में तीन लाख सैंतीस हज़ार छः सौ सत्ताईस नए केस मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या दो लाख बासठ हज़ार दो सौ उनचालीस है। वहीं भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या सैंतीस लाख दो हज़ार दो सौ बावन है। भारत में तीन लाख सैंतीस हज़ार चार सौ सतासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं।
झारखंड में उनचास सौ इक्यानवे नए केस मिले हैं, जो बोकारो से दो सौ बहत्तर, चतरा एक सौ उनासी, देवघर एक सौ, धनबाद एक सौ पचहत्तर, दुमका उनचास, पूर्वी सिंहभूम पाँच सौ उनासी, गढ़वा एक सौ सड़सठ, गिरिडीह एक सौ चौबीस, गोड्डा उनासी, गुमला दो सौ सैंतीस, हजारीबाग तीन सौ चौंसठ, जामताड़ा बासठ, खूंटी इक्यानवे, कोडरमा एक सौ पैंतालीस, लातेहार एक सौ चालीस, लोहरदगा बासठ, पाकुड़ सात, पलामू नौ सौ बत्तीस, रामगढ़ दो सौ दो, रांची छः सौ पाँच, साहेबगंज सोलह, सरायकेला साठ, सिमडेगा एक सौ बासठ, पश्चिमी सिंहभूम से एक सौ बयासी मरीज मिले हैं। झारखंड में स्वस्थ हुए मरीज इस प्रकार हैं: बोकारो छः सौ सड़सठ, चतरा इकसठ, देवघर चौवन, धनबाद एक सौ तिहत्तर, दुमका चालीस, पूर्वी सिंहभूम नौ सौ तेईस, गढ़वा अट्ठाईस, गिरिडीह दो सौ इकतालीस, गोड्डा अठहत्तर, गुमला तीन सौ तिरसठ, हजारीबाग पाँच सौ बयासी, जामताड़ा एक सौ, खूंटी एक सौ उनतीस, कोडरमा चौबीस, लातेहार एक सौ इकसठ, लोहरदगा एक सौ पाँच, पाकुड़ एक सौ उनचास, पलामू चार सौ पचास, रामगढ़ तीन सौ छियासठ, रांची सत्रह सौ पैंसठ, साहेबगंज तिरपन, सरायकेला एक सौ सोलह, सिमडेगा बावन, पश्चिमी सिंहभूम से दो सौ दो मरीज स्वस्थ हुए हैं। होमगार्ड के बारे में सरकार लेने जा रही बड़ा फैसला। झारखंड हाई कोर्ट व सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद बर्खास्त 24 कंपनी कमांडर की बहाली में आड़े आ रहा रोस्टर का पेच अब सुलझता दिख रहा है। बता दें, डीजीपी नीरज सिन्हा ने इस पेच को लगभग सुलझा लिया है और उनके निर्देश पर पुलिस मुख्यालय ने अपने मंतव्य के साथ गृह विभाग से अनुशंसा की है कि दरोगा के आठ पद गृह रक्षा वाहिनी को उधार में दिया जाएगा और जब गृह रक्षा वाहिनी में रिक्तियां हो जाएंगी तो वह पद दरोगा को वापस कर दिया जाएगा। बता दें, अंतिम रूप से इस मंतव्य पर मुहर गृह विभाग में लगना है। इसके बाद सभी बर्खास्त कंपनी कमांडर बहाल कर लिए जाएंगे। रांची में सब्जी मंडी में भीड़ को काबू करने के लिए 2000 पुलिसकर्मी होंगे तैनात। कोरोना की दूसरी लहर भयावह रूप ले चुकी है। इसके बावजूद कई लोग कोरोना से जुड़ी गाइडलाइन का पालन नहीं कर रहे हैं। बता दें, राजधानी के सब्जी बाजारों में आए दिन भीड़ लग रही है, जहां सोशल डिस्टेंसिंग की धज्जियां उड़ाई जा रही है। इसकी जानकारी मिलने के बाद मुख्यालय के निर्देश पर रांची के सिटी एसपी सौरभ ने शहर भर की सब्जियों मंडियों में भीड़ को नियंत्रित करने और कोरोना गाइडलाइन का पालन कराने के लिए 2000 पुलिसकर्मियों को तैनात कर दिया है। 16 मई से सिर्फ घर व कोर्ट में होगी शादी, 11 से ज़्यादा लोग जुटे तो होगी कार्रवाई। 15 मई तक जो शादियां होने वाली है वह जैसे चल रही है चलती रहेगी। अभी 50 लोगों को शादी विवाह में शामिल होने की अनुमति मिली हुई है और यह आदेश 15 मई तक ही प्रभावी रहेगा। आगामी 16 मई से 27 मई के बीच जो भी शादी विवाह होंगे वे या तो घर में होंगे या कोर्ट में। किसी public place, community hall, banquet hall में शादी विवाह की अनुमति नहीं दी गई है। बता दें, डीजे, लाउडस्पीकर व पटाखा प्रतिबंधित हो जाएगा। शादी समारोह में 11 से ज़्यादा लोग नहीं जुटेंगे। इनमें केवल दूल्हा दुल्हन पक्ष के लोग रहेंगे। इसके लिए शादी विवाह के तीन दिन पहले नज़दीकी के पुलिस स्टेशन को सूचना देनी पड़ेगी। बता दें, यह प्रतिबंध 16 मई से प्रभावी होगा।
झारखंड में कोरोना के चार वेरिएंट। झारखंड में अब तक कोरोना के चार वेरिएंट मिल चुके हैं। बता दें, यहाँ कोरोना के यूके स्ट्रेन के अलावा डबल म्यूटेट के भी तीन अलग अलग रूप मिले हैं। आरटीपीसीआर में पॉजिटिव पाए गए सैंपल की भुवनेश्वर स्थित रीजनल जीनोम सीक्वेंसिंग लेबोरेटरी में कराई गई जीनोम सीक्वेंसिंग में इनकी पुष्टि हुई है। कोरोना के अलग अलग रूप मिलने से राज्य सरकार की चिंता बढ़ गई है। इसमें डबल म्यूटेट को अधिक खतरनाक माना जा रहा है। पुलिस एसोसिएशन ने कोरोना राहत किट पहुँचाने की ज़िम्मेदारी मांगी। झारखंड पुलिस मेंस एसोसिएशन ने मुख्यमंत्री Hemant Soren से पूरे राज्य में कोरोना राहत किट पहुँचाने की ज़िम्मेदारी मांगी है। बता दें, एसोसिएशन के प्रदेश अध्यक्ष राकेश कुमार पांडे ने गुरुवार को कहा कि मुख्यमंत्री की ओर से कोरोना के प्रभाव को कम करने के लिए किया गया प्रयास सराहनीय है। जिस प्रकार झारखंड वासियों को दवा और टेस्टिंग की व्यवस्था की गई है, वह काबिल तारीफ़ है। उन्होंने कहा कि एसोसिएशन का यह सुझाव है कि जिस फ़ोन से कोरोना संक्रमित को पॉजिटिव होने की सूचना दी जा रही है, उसके पहले कोरोना संक्रमित पॉजिटिव व्यक्ति के घर पर मुख्यमंत्री कोरोना राहत किट पहुँच जाए तो बहुत ही उत्तम होगा। रेमडेसिविर और अन्य की कालाबाजारी की जाँच में न बरते कोताही, हाईकोर्ट। रेमडेसिविर और अन्य ज़रूरी दवाओं की कालाबाजारी की जाँच में झारखंड हाईकोर्ट ने कोताही नहीं बरतने को कहा है। अदालत ने कहा है कि इस मामले की निष्पक्ष तरीके से जाँच की जानी चाहिए। यह गंभीर मामला है, इसलिए हाई कोर्ट इस मामले की मॉनिटरिंग कर रहा है। साइबर क्राइम में झारखंड पुलिस ऑनलाइन होंगे शामिल। झारखंड पुलिस साइबर क्राइम को रोकने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। इसके लिए पुलिस मुख्यालय स्तर से इस पर गहनता से काम भी हुआ है। पुलिस के अधिकारी व जवानों को साइबर क्राइम से बचाव के बारे में हमेशा ट्रेनिंग भी दी जाती है। इसमें साइबर अपराधी लोगों के पैसे को बचा सके। पुलिस सूत्रों के अनुसार 25 मई को उत्तर पूर्वी पुलिस अकादमी मेघालय में साइबर क्राइम इन्वेस्टिगेशन का ऑनलाइन प्रशिक्षण होना है। इसको लेकर पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों के एसपी, एसएसपी को पत्र लिखा है। सभी जिलों में ऑक्सीजन बैंक बनाने का निर्देश। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने स्वास्थ्य विभाग को निर्देश दिया है कि सभी उपायुक्तों के माध्यम से सुनिश्चित करें कि प्रत्येक जिला मुख्यालय में आइसोलेशन में इलाजरत मरीजों को आवश्यकता अनुसार ऑक्सीजन उपलब्ध कराने के लिए ऑक्सीजन बैंक बनाएँ। साथ ही उन्होंने निर्देश दिया कि नियंत्रण कक्ष में किसी वरीय अधिकारी की नियुक्ति कर संचालन और प्रबंधक का दायित्व सौंपे। ऑक्सीजन बैंक का प्रचार प्रसार सुनिश्चित करे। पत्रकारों की सुरक्षा के लिए राज्य सरकार गंभीर, बन्ना गुप्ता। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा कि राज्य सरकार पत्रकारों की सुरक्षा के लिए गंभीर है। उन्होंने यह बात गुरुवार को प्रेस क्लब स्थित कोविड अस्पताल के उद्घाटन अवसर पर कही। कोविड अस्पताल मिशन ब्लू फाउंडेशन और विभिन्न संस्थाओं के सहयोग से बना है, जिसमें 40 बेड उपलब्ध कराया गया है।
बता दें, बन्ना गुप्ता ने कहा है कि कुछ निजी अस्पताल इस संकट से बाहर निकल रहे हैं। वे हमारे द्वारा तय किए गए टैरिफ से अधिक शुल्क ले रहे हैं। उन्होंने कहा कि वह विश्वास दिलाते हैं कि अगर वे इस प्रथा को बंद नहीं करेंगे तो उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। धन्यवाद।